वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल इस्टडी विद्राज में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा इंद्रधनुस के रंगों के नाम हिंदी और अंग्रेजी दोनों में और साथ में ये भी बताऊंगा कि इंद्रधनुस में इनका शही क् सबसे पहले हम हिंदी में रंगों के नाम देखते है और वो भी एक ट्रिक के माध्यम से तो देखियो ट्रिक कौन से है तो ट्रिक है बैनी आपी नाला तो देखिये यहां पर बै से हो जाएगा बैंगनी नी से हो जाएगा नीला आ से हो जाएगा आश्मानी हा से हो जाएगा हरा और पी से हो जाएगा पीला ना से हो जाएगा नारंगी और ला से हो जाएगा लाल तो इस प्रकार से ये बैनी आहपी नाला ट्रिक के माध्धम से हम इनका सही करम ग्याद कर सकते हैं ये नीचे से उपर की ओर सही करम होता है, यहनि कि सबसे नीचे इंदिधन उसमें बैंगनी रंग होता है उसके उपर फिर नीला होता है फिर उसके उपर आस्मानी होता है और इस परकार से ये नीचे से उपर की और रंग सजे होते हैं और इसमें से अन्यक परकार के कुश्चन जो है परिच्छा में पूछे जाते हैं इस तरीके के कुश्चन पूछ जाते हैं परिच्छा में जैसे पूछ लिया गया कि सबसे बीच में कौन सा कलर होता है तो आपको बताना है हरा देखे तीन रंग उपर है और तीन रंग नीचे हैं तो बीच में यहाँ पर देखे हरा रंग है और पूछ लिया जाता है कि सबस धनुस से सम्मंधित पूछे जाते हैं उसके बाद फिर अंग्रेजी में देखते हैं कि इनका सही क्रम क्या है देखिए क्रम जो हिंदी में है वही इंग्लिस में भी रहेगा लेकिन अंग्रेजी में इनके नाम देख लेते हैं देखिए अंग्रेजी में ट्रिक है विब ग्य यलो, ओ से हो जाएगा ओरंज, आर से हो जाएगा रेड, इस परकार से अंग्रेजी की ट्रिक हो जाएगी विब ग्योर, देखें वाइलेट होता है बैंगनी, इंडिगो, नीला, ब्ल्यू, आश्मानी, ग्रीन, हरा, यलो, पीला, ओरंज, नारंगी, रेड, लाल, तो इस पर नीचे रहेगा, यानि कि नीचे से उपर की ओर, देखिए, यहाँ पर ब्ल्यू मीन्स होता है, नीला, और यहाँ पर देखिए, ब्ल्यू कलर, यहाँ पर दिया हुआ है, नीला, यानि दूसरे नंबर पर दिया हुआ है, तो यह हमेशा कुश्चन जो है, कन्फूजन पैद करता है इसलिए यहां पर आपको विशेश ध्यान देना है यहां पर आपको हिंदी वर्जन के हिसाब से आपको टिक करना है यहां कि नीला पूछा जाए तो आपको दूसरे नंबर पर टिक करना है और आस्मानी पूछा जाए तो आपको जो है तीसरे नंबर पर टिक करना है यानि की नीचे से तीसरे नमबर पर आश्मानी होगा क्योंकि यहां पर blue blue means देखिये होता है इसकाई blue यानि की जो हलका नीला होता है या आश्मानी नीला जिसको बोलते हैं और इंडिगो होता है गहरा नीला तो इस परकार से मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को इंद धनुस के सभी रंगों के नाम सही क्रम में आप लोगों को याद हो गए होंगे दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, सेयर करिए और कमेंट करिए और अभी तक हमारे चैनल पर नए है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे, और बैल आइकन को भी प्रेस कर लिजे जिससे हमारे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबैल पर सबसे पहले पहुचे धन्यवाद जय हिन जय भारत